ये तितली है तितली हमारे साहिल जो पैरावेट है उसके रिश्तेदारों के यहां से आई है तो उन्होंने देखा कि गाया है जिसको चोट लगी हुई है इसकी हड्डी पूरी निकली हुई थी तो उन्होंने हमें फून किया अप उनका घर है हमारे एरिया के बाहर पढ़ता तो उन्होंने का कोई बात नहीं अब यह ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा कोई अमीर लोग उन्होंने पैसे कठे करके गाड़ी करी और वह इसको यहां ले के आए अब लेगा थे तो इसका जो चोट थी वह मतलब हमारे समर्थ से उपर है बसके बाहर की बात थी तो हम इसको पा तो हो जाएगी एधिके कि यह भी छोटी ही ढूख कि बात यह जोह जो हो जाएगी थीक तो जाएगी वापिस सडख पर है क्वहम आखिरकार अस्पताल होटल हमहें तो मज़े की बात पता है जा गाड़ी कि कि शोड़ना जोग यह पूछते हमtha कि कि आप ये क्यों कर रहे हैं अब डिबेंड करता है कि मेरा मूड कैसा है जवाब तो मैं उस साब से देता हूँ पर मुझे बाद बड़ी अटपटी लगती है क्योंकि अगर आज मैं किसी गाये को लाठी मारके भगा रहा हूं ना तो कोई मुझे कुछ नहीं कहेगा कि ये कुछ मतलब मेरी मेरी गाड़ी टकरा जाती है गाये से और मैं भाग जाता हूं तो भी ये नहीं कहेगा कोई मुझे कि आप क्यूं कर रहे हैं पर जब मैं मदद कर रहा हूं तो जाहिर सी बात है कि मैं क्यूं मदद कर रहा हूं फिर भी हो पूचेंगे तो मैं कह देता हूं मैं स्वर्ग में अमनी सीड़ पकी कर रहा हूं या मैं कहता हूं मुझे सरकार बहुत पैसा देती है इसके लिए ट्रम्प, डॉनल्ड ट्रम्प पैसे भेजता है मुझे इसके लिए पर अतनी छोटी सी बात है कि भई उसे दर्द हो रहा है जानवर को दर्द हो रहा है आपको भी तो दर्द होता है तो आपको पता है दर्द कैसा महसूस होता है तो जितना आपका समर्थ है आप उतनी मदद करें ना यही तो इंसानियत है हम कहते हैं मानवता पर्मो धर्मा पर मतला हम हिंदू-मुस्लिम को लेकर बहुत पर्टिकुल डालेंगे प्लीज यह इसकी पिनिंग इनोंने की है तो बड़ाई अच्छी तरह की सर्जरी है वैसे बहुत ज्यादा एक्स्पेंसिव सर्जरी है यह इन्होंने पिन डाले हैं और यहां पर एमसी लगाई है अब हमार को जो यह देखना है वह यह सबसे कि बस यहां पर करेंए इनफेक्षिन ना हो है है ठीक है अब आपको इसकी प्रॉग्रेस के बारे में अप्डेटिट रखेंगे अब हुआ है कि अब प्रूद्ध कर दो प्रूद्ध करनाएम कर दो जाए अब आख को अई